नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सबको आपके अपने चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप dream11 के अंदर captain vice captain को सिलेक्शन कैसे करेंगे, ठीक है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। इसके साथ चैनल पे पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, क्योंकि यहाँ पे फ्रेंड्स आपको हर रोज़ इसी तरह के कंटेंट मिलते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अक्सर होता क्या है गाइज कि dream11 के अंदर जो मेगा grand_league के कॉन्टेस्ट होते हैं उसमें आप बहुत अच्छे एक बेहतरीन टीम क्रिएट कर लेते हो। अलेवेंथ प्लेयर को लेकर के आप सही से कॉम्बिनेशन करके एक बेस्ट टीम क्रिएट कर लेते हो। अब कारण होता क्या है कि आपका टीम परफॉर्मेंस नहीं करता है, बस इसका यही एक रीज़न है कि आपका कैप्टन और वाइस कैप्टन अच्छे से सेलेक्ट नहीं होता है, और अच्छे से सेलेक्ट नहीं होने के कारण आपका captain vice captain अच्छा परफॉर्म नहीं करता है और आप कितना हो अच्छे टीम क्रिएट किए रहते हो वो टीम आपका बिल्कुल बेकार हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल्स में बताएंगे कि captain vice captain आप कैसे सेलेक्ट करेंगे। अगर इस मेथड से आप captain vice captain को सेलेक्ट करते हैं तो आपका टीम अच्छा परफॉर्म करेगा और आप dream11 के अंदर अच्छी रैंक ला सकते हो। तो वीडियो को कंटिन्यू यहाँ से देखते रहिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि किस तरह से captain vice captain की सिलेक्शन किया जाता है। गाइस देखिए, captain vice captain एक ऐसा इम्पोर्टेंट रोल होता है जिससे आपकी टीम, ख़राब टीम भी अगर captain vice captain चल जाते हैं तो वहाँ पे आप हमेशा विनिंग जोन में रहोगे, ठीक है। तो आप वीडियो को कंटिन्यू ध्यान से ज़रूर देखिएगा। इसके साथ फ्रेंड्स मैं आपको एक और बात बता दूं कि अगर आप फ्री टीम लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है, जाइए ज्वाइन कीजिए। वहां पे आपको डेली फ्री टीम प्रोवाइड किया जाता है जिससे आप अच्छी रैंक ला सकते हो, स्मॉल लीग और जीएल की कम्बिनेशन कर सकते हो। गाइस यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए हम टीम प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं। इस तरह से हमने एक टीम क्रिएट किया है। ये टीम हमने बहुत अच्छे टीम क्रिएट कर लिया है। यहाँ पे प्लेयर पे रिस्क लेकर के और अच्छे अच्छे प्लेयर को सिलेक्ट करके हमने एक अच्छा टीम क्रिएट कर लिया है। अब यहाँ पे हम captain vice captain कैसे सेलेक्ट करेंगे इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले dream11 पे कोई भी मैच को प्ले करते हैं तो आपको उस मैच के बारे में जानकारी होना चाहिए। इसके साथ इसके जो Batting Order होते हैं वो और जो Pitch Report होते हैं वो और प्लेयर का स्टार्ट्स, ये तीन चीज़ें आपको मालूम करना होगा, तभी आप यहाँ पे सिलेक्शन अच्छे से कर पाओगे कैप्टनसी और वाइस कैप्टन के लिए, ठीक है। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जिसको हम आपको वीडियो में आगे बताएंगे और वही ट्रिक से आप हमेशा captain vice captain को अच्छे से सेलेक्ट कर सकते हो और अपनी रैंक अच्छी ला सकते हो, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे हमने एक टीम क्रिएट कर लिया है और कैप्टनसी सिलेक्शन के लिए हम कैप्टन के सेक्शन में आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलेवेंथ प्लेयर में सारे के सारे प्लेयर जो हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए सेलेक्ट किया गया है, जिसमें से किसी का सिलेक्शन कम है और किसी का सिलेक्शन ज़्यादा है। इसके बारे में थोड़ा मैं आपको बता दे रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए आंद्रे रसेल है, ये तेरह परसेंट सेलेक्ट किया गया है कैप्टन के लिए, वाइस कैप्टन के लिए चौदह परसेंट सेलेक्ट किया गया है, ठीक है। तो यानी कि सौ परसेंट में से तेरह परसेंट लोग जो है इसको कैप्टन बनाया है और चौदह परसेंट लोग जो है इसको वाइस कैप्टन बनाया है। तो यहाँ पे मेगा grand_league में थोड़ा कैप्टन और वाइस कैप्टन पे रिस्क लिया जाता है, वो कैसे लिया जाता है वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। अब यही बात को आप ध्यान से समझिएगा गाइज। मान लीजिए कि दो टीम के बीच मुकाबला हो रहा है और आपको यही देखना है कि किस टीम में कितने राइट हैंड बल्लेबाज हैं और किस टीम में कितने लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है। यहाँ पे जो बातें मैं आपको बताने वाला हूँ उसको आप ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। राइट हैंड बल्लेबाज को आउट करता है लेफ्ट आर्म स्पिनर, जिस बॉलर पे लिखा होता है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स वहीं आउट करता है राइट हैंड बल्लेबाज को। इसी तरह से लेफ्ट हैंड बल्लेबाज को राइट आर्म ऑफ ब्रेक जो बॉलर होता है वहीं आउट करता है, ठीक है। तो आपको टीम बनाते वक्त देख लेना है कि किस टीम में कितने राइट हैंड बल्लेबाज है और किस टीम में कितने राइट आर्म ऑफ ब्रेक है और किस टीम में लेफ्ट आर्म स्पिनर है, ठीक है। अगर सामने वाला टीम में ज़्यादा राइट हैंड बल्लेबाज है और अपोजिट टीम में एक दो ऐसे प्लेयर है, ऐसे बॉलर है जिसका मतलब कि जो लेफ्ट आर्म स्पिनर है, ठीक है। तो अगर सामने वाला टीम में ज़्यादा राइट हैंड बल्लेबाज है तो आपको क्या करना है, अपोजिट टीम से लेफ्ट आर्म स्पिनर को रख लेना है और उसी को captain vice captain आपको कर देना है, ठीक है। चाहे उसका सिलेक्शन कम हो या ज़्यादा हो, इसको आपको नहीं देखना है, ठीक है। अगर ज़्यादा राइट हैंड बल्लेबाज रहेंगे और अपोजिट में लेफ्ट आर्म स्पिनर रहेगा तो वो पूरे के पूरे चार ओवर बॉलिंग करेगा और निश्चित है कि वो दो से तीन विकेट आपको लेके देगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इस तरह से captain vice captain को सेलेक्ट कर लेना है। अब एक और चीज़ यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ Pitch Report के बारे में। Pitch Report जब आपको पता चल जाएगा तो आपको ये पता चल जाएगा कि कौन बॉलिंग ग्राउंड है और कौन बैटिंग ग्राउंड है, ठीक है। बैटिंग ग्राउंड अगर हो तो वहाँ पे ऑलराउंडर और बैट्समैन और विकेट कीपर को captain vice captain दे सकते हैं। वहीं बॉलिंग ग्राउंड पे आप बॉलर्स ऑलराउंडर को कैप्टन बना सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ें आपको याद रखनी होगी, ठीक है। और मैं आपको बताया कि राइट हैंड बल्लेबाज को लेफ्ट आर्म स्पिनर आउट करता है, तो ये चीज़ें सबसे इम्पोर्टेंट होता है, ये हमेशा हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, ठीक है। अगर सामने वाला टीम में चार पांच ऐसे राइट हैंडर बल्लेबाज हैं जिनको आउट करने के लिए अपोजिट टीम में एक लेफ्ट आर्म स्पिनर है, तो उसको आपको रख के captain vice captain लेकर के उस पर रिस्क ले लेना है, तभी आपका captain vice captain अच्छा परफॉर्म करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ से मिल गई। अब गाइज यहाँ पे captain vice captain जैसे कि हमने यहाँ पे टीम क्रिएट कर लिया है और ये जो पिच है यहाँ पे पेसर बॉलर को सपोर्ट करती है, ठीक है, पर बैटिंग फ्रेंडली ग्राउंड है। तो यहाँ पे हमें captain vice captain कैसे बनाना है इसको मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए आंद्रे रसेल है, ठीक है, ऑलराउंडर प्लेयर है और फास्ट गेंदबाज है।
और इसका देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं राइट आर्म फास्ट बॉलर है, ठीक है, और फास्ट गेंदबाज भी है और ऑलराउंडर प्लेयर है, ठीक है। बैटिंग से भी पॉइंट देने वाला है और यहाँ पे ये बॉलिंग से भी पॉइंट देने वाला है। तो इसको आप captain vice captain कर सकते हो। क्यों? क्योंकि देखिए पेसर का यहाँ पे एडवांटेज है और बैटिंग का एडवांटेज है, तो यहाँ पे बैटिंग से भी आपको पॉइंट देने वाला है। और एक तो यहाँ पे राइट आर्म फास्ट बॉलर है, तो जितने भी लेफ्ट हैंड बल्लेबाज होंगे यहाँ पे अपोजिट टीम से उनको ये आउट करेगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे आप इसको captain vice captain बना सकते हैं। अब गाइज यहाँ पे आपको वाइस कैप्टन करने के लिए यहाँ पे तो हम कैप्टन एक सेफ कैप्टन चुन लिए, वाइस कैप्टन किसको बनाना है इसके लिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए ऑलराउंडर सेक्शन में डैनियल सेम्स है, ठीक है। ये बैटिंग बॉलिंग दोनों जगह से पॉइंट देने वाला है और left arm medium fast bowler है, तो ये आउट करेगा जितने भी अपोजिट टीम के राइट हैंड बल्लेबाज होंगे उन बल्लेबाजों को ये आउट कर सकता है। तो इसको आप यहाँ पे वाइस कैप्टन बना सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे, फारूकुदी है, ठीक है, इसको भी आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं। सिलेक्शन देखिए वाइस कैप्टन के लिए नौ परसेंट है, बिल्कुल नौ परसेंट, इसको आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं। रीज़न क्या है, यहाँ पे फास्ट बॉलिंग का ग्राउंड है और ये आउट करेगा जितने भी, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भी लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है, तो ये आउट करेगा जितने भी राइट हैंड बल्लेबाज होंगे यहाँ पे अपोजिट टीम में, उनको ये आउट कर देगा। तो यहाँ पे दो आपको वाइस कैप्टन के लिए प्लेयर मिल गए। इसी तरह से यहाँ पे अखिल हुसैन है, ठीक है, इसको भी आप वाइस कैप्टन कर सकते हैं। सिलेक्शन देखिए वाइस कैप्टन के लिए दस परसेंट है और ये जो बॉलर है यहाँ पे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, यानी कि लेफ्ट आर्म स्पिनर है। और सामने वाला टीम जो है यहाँ पे बहुत से यहाँ पे राइट हैंडर बल्लेबाज है, तो आप यहाँ पे अखिल हुसैन को यहाँ पे वाइस कैप्टन कर सकते हो। और यहाँ पे एक और प्लेयर वाइस कैप्टन के लिए आपको सबसे इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे देखिए सी ग्रीन, ठीक है, ये ऑफ स्पिनर है। सामने वाला टीम में यहाँ पे कम से कम दो तीन ऐसे बल्लेबाज है जो लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज है जिनको ये आउट करेगा। और सिलेक्शन यहाँ पे इसका कितना है, एक परसेंट है। अगर ये प्लेयर आउट करेगा, दो से तीन विकेट भी ले लेता है तो आपका वाइस कैप्टन का पारी खेल जाएगा और आपके रैंक के पीछे ही सारे लोग रहेंगे, यानी कि आपका टॉप पे रैंक आएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको captain vice captain सेलेक्ट कर लेना है। गाइस यहाँ पे देखिए अब captain vice captain जो है यहाँ पे सेफ हो चुका है और ये टीम आपको लाखों में नंबर वन रैंक पे लाने वाला टीम है। यहाँ पे क्रेडिट भी आपका माइनेज हो जाता है, यहाँ पे देखिए नौ क्रेडिट आ चुका है, ठीक है। तो गाइज क्रेडिट पे भी आपको ध्यान देना है। अगर आप पूरे हंड्रेड क्रेडिट में टीम क्रिएट करोगे तो आप कभी भी ग्रैंड लीग में विन नहीं करोगे, ठीक है। तो क्रेडिट आपको कम से कम दो से ज़्यादा मतलब कि यहाँ पे बच जाना चाहिए, तभी आपका टीम बेस्ट टीम क्रिएट होगा, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे ये टीम एकदम सेफ और captain vice captain से भी यहाँ पे सेफ हो गया है। तो ये टीम आपका अच्छा परफॉर्म करेगा और आप हर मैच में विन करोगे अगर ऐसे इस ट्रिक को फॉलो करते हो तो। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना। मन में कोई डाउट हो आप मुझे कमेंट करके कमेंट में पूछ सकते हो।